तो वेलकम है दोस्तो आज के इस व्लॉग के अंदर मैं एक बार फिर से आपके सामने आ गया हूँ अपनी एक नई प्रॉपर्टी की डिटेल्स लेकर दोस्तो आज की जो प्रॉपर्टी होने वाली है यह द्वार्का सेक्टर 3 के बहुत ही नज़ीक हमने बिल्डिंग आपके पर आपको हमारी साइट से 90% होमलोड की वेसिलेटी मिलती है पकी रजिस्ट्री मिलती है और फ्री ओल प्रॉपर्टी हम आपको देने वाले है तो दोस्तो अगर आप मेरे साथ इस प्रॉपर्टी का पूरा वीडियो देखना चाहते है एंड तक तो वीडियो को जरूर हैं अब इंड आपंसे ट्रॉपर्टी की तरफ मैं आपको फूरा राता भी आपको दिखाने वाला हूं इस प्रॉपर्टि का और आइस सब्सक्राइब अपको दिखा ऑंगा इसे वीडियो में और हम चल रहे हैं अपनी प्रॉपर्टी की तरफ चाहिए लेक्ता क्यान का तो गाइस हम आचुके अपने इस फ्लाइट के अंदर जो आज मैं आपको दिखाने आया हूं सबसे बहले मैं आपको अपना ये फ्लाइट दिखा देता हूं दोस्तों हमारी ये प्रॉपर्टी मटियाला एक्सेंशन के अंदर हमने बनाई है जो द्वारका सेक्टर 3 से केवल 400-500 मिटर की दूरी पर है रासा आपने देखी लिया हमारी प्रॉपर्टी का की द्वारका सेक्टर 3 से आप कैसे आ सकते हैं शुरुआत करते हैं दोस्तों हमारे इस घर को दिखाने से सबसे पहले मैं आपको दिखा रहा हूं हमारा लिविंग एरिया जैसी हम एंटर होते है तो आपको मिलता है यह बड़े साइस का लिविंग एरिया और बिलीव मानीगा दोस्तों हम आपको यह काफी ससा फ्लाइट देने वाले हैं जिस पर मैक्सिमम लोग की फैसलेटी आपको मिलता है पूरे लिविंग एरिया के अंदर एक शांदर बर्क मिल जाता है वाल के आपको एक बड़ा सोफा जहां पर अराम से नो से दस लोगों की सिटिंग अरेजमेंट हमने दे दी है बीच में आपको टेबल मिल जाती है नजर मार सकते हो दोस्तों कितला खुबफूरक लिविंग एरिया होने वाला है उपर मिलती है प्यारी सी फॉल सेलिंग दोस्तों लिविंग एरिये के अंदर एल टाइप का सोफा अगर आप चाहे तो आप भी ऐसे ही लगा सकते हैं हमारे पास इस बिल्डिंग में दोनों आप्शन मिल जाते हैं सैमी और फुली फॉर्णिश्ट अगर आपको सैमी चाहिए तो आप सैमी भी ले सकते हैं फुली दोस्तों लिविंग एरिये के बात बात करते हैं हमारे गर के किचन की यह देखिए आपको आपको काफी बड़ा किचन आपको मिल जाता है एल टाइप का इसका स्लाइब एरिया उने वाला हाप पर आपको चिम्नी लगा कर दी जाएगी और यह आपकी बास्कित होगी और उ सब्सक्राइब लिए और इसका स्पेस भी अच्छा है काफी अच्छी टाइलिंग दिजाइन आपको में आपको दिखा रहे हमारे बेड़्यूंग अ बहुता है आपको बीच में आपको शिक्स का बैटरूम यह लगना भी बाकि है फुल्तिंग का वल्क हो चुका है उपर मिल जाती है आपको मोल्डिंग के डिजाइन बीच में आपको 6 by 6 का बैट हम लगा कर देने वाले और यह है आपकी वाट्रॉब यह देखें कितना विंडो मिल जाती है यहाँ पर हम आपको इस वाल को बना कर दे रहे हैं और सामने वाल के ऊपर टीवी पैनल भी आपको मिल र सेकंड बैट्रॉम के बात बात करते हैं थर्ड बैट्रॉम की और यह बैट्रॉम हमारा आपके सामने है देखें कितना प्यारा बैट्रॉम आपको मिल रहा है बीच में आपको 6 by 6 का बैट्रॉम मिल जाती है और इस रूम में आपको एक अटाइच वाश्रूम भी बिल रहा है हमारी ये प्रॉपर्टी 3BHK की है दोस्तों जो वीडियो के अंदर मैंने आपको दिखाई है अगर आप 3BHK का affordable range का फ्लाइट द्वारका सेक्टर 3 के बिल्कुल नज़ी के लेना चाहते हो तो जल्दी से गौरब आपको दे रहे है और अपना प्यार आशिरवाद गौरब होमस में बनाए रहे फिर मिलता हूं अपने एक नए वीडियो में अपने एक नए घर के ताक शुक्रिये थैंक्यू सो मच